हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। देखिए, आपके बोर्ड एग्जाम्स में कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो लगातार रिपीट होते हैं, तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस जो लॉन्ग में आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ऐसे मैं 20 क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूँ। That means आज मैं आपको बता रहा हूँ व्यष्टि अर्थशास्त्र के Top 20 क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं, with answer and with explanation. Last तक बने रहिए क्योंकि हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में आ चुका है और इस बार की आने के पूरे चांसेस इन्हीं बीच में से लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, इस बात की गारंटी मैं देता हूं। तो पहला क्वेश्चन जो है, देखिए विद आंसर है, आंसर आप नोट करके रखिएगा, ठीक है ना, विद आंसर है ये। पहला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संतुलन से आप क्या समझते हैं, उपभोक्ता संतुलन की मान्यताएं और दशाएं स्पष्ट कीजिए। आपको उपभोक्ता संतुलन के बारे में बताना है और साथ ही साथ उसकी दशाओं के बारे में बताना है। पहला, उपभोक्ता संतुलन एक ऐसी स्थिति है जिसमें एक उपभोक्ता अपनी आय को किसी वस्तु पर इस प्रकार व्यय करता है जिससे उसे प्राप्त होने वाली संतुष्टि अधिकतम हो। हर कोई उपभोक्ता चाहता है कि वो अपने इनकम को ऐसे एक्सपेंस करे, खर्च करे ताकि उससे मिलने वाली जो संतुष्टि है उसको ज़्यादा बढ़ जाए। इस प्रकार उपभोक्ता संतुलन, संतुलन से अभिप्राय अधिकतम संतुष्टि के बिंदु से है जहां उपभोक्ता अपनी दी हुई आय से अधिकतम जो है संतुष्टि को प्राप्त करता है। तो उपभोक्ता संतुलन की कुछ मान्यता है, जैसे उपभोक्ता एक विवेकशील प्राणी होता है, वो सदैव ही परिस्थितियों में अपनी संतुष्टि को अधिकतम करने का प्रयास करता है, मतलब वो सोच समझ के पैसे को खर्च करता है। उपभोक्ता की मौद्रिक आय में कोई परिवर्तन नहीं होता, उनकी इनकम जैसी है जब हम अध्ययन करते हैं उसमें वैसे ही ना कम ना ज़्यादा होना चाहिए। उपभोक्ता की रुचि आदत में कोई परिवर्तन नहीं होनी चाहिए। उपभोक्ता अपनी आय उन दो वस्तुओं पर व्यय करता है जो एक दूसरे के प्रतिस्थापक हो। साथ ही किसी वस्तु की अधिक मात्रा सदैव उपभोक्ता को अधिक संतुष्टि प्रदान करती है। अब हम बात कर लेते हैं उपभोक्ता के संतुलन की प्रमुख दशाओं के बारे में। उपभोक्ता संतुलन की अगर दशाओं की बात करें तो सबसे पहला है जब केवल एक ही उपभोक्ता उपभोग करता है, मतलब केवल एक ही वस्तु की बात करते हैं। जब वस्तु की कीमत उसकी सीमांत उपयोगिता के, के मौद्रिक मूल्य के बराबर होती है तभी उपभोक्ता संतुलित होता है। दूसरा है जब दो वस्तुओं का उपभोग हो तो एक्स वस्तु पर खर्च किए गए प्रत्येक रुपए की सीमांत उपयोगिता वस्तु वाई पर खर्च किए गए प्रत्येक रुपए की सीमांत उपयोगिता के बराबर होनी चाहिए, राइट। ये आपका पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू, व्यक्तिगत मांग तथा बाजार मांग में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो आपको व्यक्तिगत मांग और बाजार मांग के बारे में बताना है, ठीक है। व्यक्तिगत मांग, व्यक्तिगत मांग से अभिप्राय एक वस्तु की उस मात्रा से है जिसे एक उपभोक्ता एक दी गई समय अवधि में प्रत्येक संभव कीमतों पर खरीदने के लिए तैयार होता है, जबकि बाजार मांग से अभिप्राय एक वस्तु की उस मांग से है जिसे बाजार में उपस्थित सभी उपभोक्ता दी गई समय अवधि में प्रत्येक संभव कीमत पर खरीदने को इच्छुक होता है।
अब अगर व्यक्तिगत मांग के दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, व्यक्तिगत मांग से निर्धारक तत्वों में वस्तु की कीमत, संबंधित वस्तुओं की कीमत, उपभोक्ता की आय, उपभोक्ता की रुचि शामिल होती है, जबकि बाजार मांग में के निर्धारित घटकों में व्यक्तिगत घटकों के साथ ही जनसंख्या में परिवर्तन, मुद्रा की मात्रा में परिवर्तन, जनसंख्या संरचना में परिवर्तन भी शामिल होता है। व्यक्तिगत मांग को व्यक्त करने के वाली अनुसूची को व्यक्तिगत मांग तालिका कहते हैं, जबकि बाजार मांग को व्यक्त करने वाली अनुसूची को बाजार मांग तालिका कहा जाता है। व्यक्तिगत मांग तालिका चित्र में जो प्रदर्शन होता है उसे व्यक्तिगत मांग वक्र कहते हैं और बाजार मांग का चित्र में प्रदर्शन करने वाली चित्र को जो है बाजार मांग कहते हैं। देखिए व्यक्तिगत मांग वक्र इस तरह से आपके सामने है और ये रहा बाजार मांग वक्र, ठीक है ना, आपको ध्यान रखेगा। बिट डायग्राम एक्सप्लेन करते हैं, मार्क्स बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। राइट, समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, मांग की कीमत लोच को प्रभावित करने वाले तत्वों की व्याख्या कीजिए। कौन कौन से ऐसे तत्व हैं जो मांग की कीमत लोच को प्रभावित करते हैं? तो इसमें मांग की कीमत को प्रभावित करने वाले जो प्रमुख तत्व है, सबसे पहला है वस्तु की प्रकृति। वस्तु की प्रकृति के आधार पर वस्तु को तीन कैटेगरी में बांटा जाता है। अनिवार्य वस्तु और जैसे अनाज, नमक, यहाँ पर मांग की कीमत लोच बेलोचदार होती है। क्यों? क्योंकि अनिवार्य वस्तु का प्रयोग कीमत घटे या कम करे उतनी ही करनी होती है। विलासिता वस्तुओं की मांग किससे होती है? अधिक लोचदार होती है, क्योंकि ऐसी वस्तु होती है जैसे टीवी, फ्रिज, बाइक, कार, इसकी कीमतों में जरा सी कमी होती है उसकी मांग अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसी मांग को हम लोचदार मांग कहते हैं। तीसरा है आरामदायक वस्तु है, जो नॉर्मल जैसे कुर्सी हो गई, टेबल हो गई, दूध, फल की मांग सामान्यतः लोचदार होती है, इकाई लोचदार हम कह सकते हैं इसको। दूसरा स्थानापन्नों का होना। जिन वस्तुओं का निकटतम स्थानापन्न मतलब निकटतम प्रतिस्थापक उपलब्ध होता है उसकी मांग लोचदार होती है, ठीक है ना, जबकि जिसका कोई निकटतम प्रतिस्थापन नहीं होता उसकी मांग बेलोचदार होती है। वस्तुओं के विभिन्न प्रयोग, जिन वस्तुओं का बहुत सारे प्रयोग होती है उसकी मांग लोचदार है, जैसे कोयला। कोयले के बहुत सारे प्रयोग, कोयले का प्रयोग घर में खाना बनाने के लिए होता है, रेलवे में होता है, बिजली बनाने के लिए, इसलिए उसकी मांग लोचदार होती है। जबकि ऐसी वस्तुएं जिनका प्रयोग बहुत ही कम होता है उसकी मांग लोचदार होती है, राइट। उपभोक्ता की आय, निम्न आय वाले लोगों की मांग लोचदार होती है, जबकि अधिक आय वाले, अब निम्न आय वाले लोगों की लोचदार इसलिए होती है क्योंकि वो वस्तु की कीमत कम होने पर अधिक मात्रा खरीदना चाहता है, जबकि अमीर लोगों की कीमत कम हो ज़्यादा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसकी मांग जो है बेलोचदार होती है। उपभोक्ताओं की आदत, जिन वस्तुओं का उपभोग करने की उपभोक्ता को आदत पड़ चुकी है उन वस्तुओं की मांग मूल्य निरपेक्ष होता है, मतलब अब उपभोक्ता लगातार इसका यूज़ करता रहा, उसकी आदत में है, ठीक है, ऐसी की मांग जो है निरपेक्ष होती है, मतलब इकाई लोचदार होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर फोर, उत्पत्ति ह्रास नियम क्या है, यह क्यों लागू होता है? उत्पत्ति ह्रास नियम की बात करते हैं, ये अल्पकालीन उत्पादन फलन का नियम है। उत्पत्ति ह्रास नियम यह बताता है कि किसी एक उत्पादन साधन में परिवर्तन करने और अन्य साधनों को स्थिर रखने से उत्पादन में घटती दर से वृद्धि होती है।
और इसके बारे में स्टिगलर ने लिखा है कि उत्पत्ति के संसाधनों को की इकाइयों को स्थिर रखकर किसी एक साधन की इकाइयों की मात्रा में वृद्धि की जाए तो एक सीमा के पश्चात उस इकाई से प्राप्त होने वाली उपज घटने लगती है, ठीक है ना। इस नियम के अंतर्गत परिवर्तनशील साधनों की इकाई में वृद्धि करने से कुल उत्पादन की पहले घटती मात्रा प्राप्त होती है, मतलब एम पी बढ़ती रहती है, उसके बाद ये स्थिर होती है, एम पी घटती है, शून्य हो जाती है, अंत में उत्पादन घटने लगती है और यहाँ पर एम पी जो है ऋणात्मक हो जाती है। देखिए आपके सामने एक ग्राफिकल रूप में रिप्रेजेंट करता हूँ। यहाँ पर देखा स्थिर साधन, दूसरा है परिवर्तन साधन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर है आपका कुल उत्पादन बीस पचास, जैसे उत्पादन बढ़ता चल जाता है। देखिए औसत उत्पादन जो है पहले बढ़ता है फिर कम होता है, सीमित उत्पादन पहले ये बढ़ता हुआ है फिर ये घटता हुआ जीरो हो गया, फिर ये नेगेटिव आ गया। तो इस स्थिति को जो है उत्पत्ति ह्रास नियम के नाम से जानते हैं। अब इसको ग्राफिकल रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए ये, ये पहला जो है ये है हमारा टीपी, ये है एपी और ये हमारा एमपी। जैसे जैसे एमपी बढ़ता चला जाता है टीपी भी सीधा बढ़ता हुआ है। एमपी जैसे यहाँ से घटता हुआ है तो टीपी के बढ़ने का स्पीड कम हो जाता है, लेकिन एमपी जैसे ही माइनस में आ जाता है वैसे ही टीपी क्या होने लगता है, घटने लगता है। इसे उत्पत्ति ह्रास नियम के नाम से जानते हैं। अब उत्पत्ति ह्रास नियम के लागू होने के कुछ कारण हैं, जैसे एक ये अधिक साधनों का स्थिर होना, क्योंकि उत्पत्ति के कुछ साधन स्थिर होते हैं, कुछ परिवर्तनशील ज़्यादा स्थिर साधनों के स्थिर होने से परिवर्तन साधनों की बहुत अधिक मात्रा तक हम नहीं बढ़ा सकते, ठीक है। स्थिर साधनों का अल्प प्रयोग होता है, उत्पादन के साधनों की अविभाज्यता होती है, प्रकृति की सीमितता, अनुकूलतम आकार के बाद जाने पर उत्पादन के साधनों का पूर्ण स्थापन होने जो है उत्पत्ति ह्रास नियम के प्रमुख कारण होते हैं, जिससे लागू होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, बाजार मांग और सामान्य कीमत में अंतर स्पष्ट कीजिए। बाजार की मांग और सामान्य कीमत, सबसे पहले बाजार कीमत समय, बाजार कीमत अल्पकालीन कीमत होती है जबकि सामान्य कीमत दीर्घकालीन कीमत होती है, ठीक है। परिवर्तन, बाजार में बहुत तेजी के साथ गतिविधि में परिवर्तन होता रहता है, क्योंकि अल्प समय का होता, अल्प समय जो गतिविधियां होती रहती है वो बाजार मांग, बाजार कीमत पर भी असर डालती है, जबकि सामान्य कीमत स्थिर होती है, इसमें अल्पकाल की अस्थिरता का प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। बाजार कीमत से निर्धारण मांग का प्रमुख हाथ होता है, जबकि सामान्य कीमत में पूर्ति तत्व का अधिक प्रयोग होता है। सामान्य बाजार कीमत उत्पादन लागत से कम या ज़्यादा हो सकती है, जबकि सामान्य कीमत सदैव उत्पादन लागत के बराबर होती है। वस्तु की प्रकृति की बात करते हैं, बाजार कीमत दोबारा उत्पन्न की जाने वाली और दोबारा ना उत्पन्न की जाने वाली दोनों ही प्रकार की वस्तुओं की होती है, जबकि सामान्य कीमत केवल पुनरुत्पन्न यानी कि जो दोबारा से प्रयोग उत्पन्न हो सकती है ऐसी वस्तु की होती है। और अगर हम दशा की बात करें, बाजार कीमत वास्तविक बाजार में उपलब्ध होती है, जिस आधार पर क्रेता विक्रेता क्रय विक्रय करते हैं। सामान्य कीमत एक काल्पनिक धारणा है, ठीक है ना, जो नॉर्मली बाजार की में स्थिरता बनाए रखने के लिए तय कर ली जाती है, ठीक है। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूर्ण प्रतियोगिता क्या है? पूर्ण प्रतियोगिता की प्रमुख विशेषताओं को बताइए। पूर्ण प्रतियोगिता एक ऐसा बाजार है जिसमें क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या अधिक होती है और इस बाजार में समरूप वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है। समरूप वस्तु मतलब ये आकार में, प्रकार में, रूप, रंग, स्वाद में एक जैसी होती है और संपूर्ण बाजार में वस्तु की एक ही समान कीमत प्रचलित होती है, ठीक है ना। इसकी अगर प्रमुख विशेषताओं की बात करते हैं तो नंबर वन, इस बाजार में क्रेता और विक्रेताओं की संख्या अधिक होती है। नंबर टू, इस बाजार में समरूप वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है। नंबर थ्री, बाजार की दशाओं का संपूर्ण ज्ञान क्रेताओं को और विक्रेताओं को होता है। कीमत का निर्धारण बाजार की शक्तियों, मांग और पूर्ति के द्वारा होती है। इस बाजार में नए फर्मों का प्रवेश और पुराने फर्मों की निकासी पूर्णतः स्वतंत्र होती है। साथ साथ इस बाजार का जो विक्रय लागत होती है वो शून्य होती है। इस बाजार में वस्तुओं की विक्रय लागत पर किसी प्रकार का विज्ञापन, किसी प्रकार के प्रमोशन की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। Next question, question number seven, सीमांत उपयोगिता एवं कुल उपयोगिता के बीच के संबंध को रेखाचित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। देखिए कुछ जो क्वेश्चंस है ना, सारे क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं अब उठा के देखिए आपके बोर्ड एग्जाम के ही है। ऐसे में ये क्वेश्चन ही रिपीट होते हैं क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन एग्जाम में वैसे कम आते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसके आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। उसी में से एक क्वेश्चन ही है सीमांत उपयोगिता एवं कुल उपयोगिता यानी कि M U and T U के बीच संबंध को रेखाचित्र के माध्यम से बताना है, लेकिन सबसे पहले दोनों के अर्थ को बताइए। जेवन्स के अनुसार सबसे पहले कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता के संबंध और अंतर के महत्व की व्याख्या की जाती है। इन दोनों ने कहा था जहां पर कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता के विषय मुख्यतः तीन प्रमुख संबंध है। नंबर एक, जब कुल उपयोगिता घटती हुई दर से बढ़ रही होती है तब सीमांत उपयोगिता घट रही होती है, लेकिन धनात्मक रहती है, ठीक। नंबर टू, जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है यानी कि सबसे ज़्यादा होती है, उस स्थिति में सीमांत उपयोगिता जीरो होती है। नंबर थ्री, जब कुल उपयोगिता घटने लगती है, इसका मतलब ये हुआ सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होती है। अगर इस चीज़ को हम देखें ग्राफिकल रूप में, देखिए यहाँ पर देखेंगे, इस ग्राफ में देखिए, ग्राफ बनाना जरूरी है कि जब चित्रों की बात की जाए, वरना आपके मार्क्स आधे हो जाएंगे। सबसे पहली बात है ये टी यू देखिए, ये टी यू है और ये जो है आपका एम यू है, ठीक है। अब टी यू बढ़ रहा है, एक इस स्थिति में क्या है, एम यू हमारा पॉजिटिव है, यानी कि ये है फोर से फाइव तक, लेकिन जैसे इस पॉइंट में एल वाले पॉइंट में एल जब है तब हमारा जो एम यू है वो कहाँ पर है, फाइव में, यानी यानी कि जीरो पोजीशन में है, ठीक है, एन पर, तो ये है। उसके बाद जैसे ही एम यू हमारा फाइव से नीचे आ जाता है वो हमारा माइनस में आ जाता है, उस स्थिति में देखिए टी यू ऊपर से नीचे गिरता हुआ होता है। इसका मतलब हुआ तीन तरह के संबंध को स्पष्ट कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है हमारा एट, मांग की लोच से आप क्या समझते हैं, इसकी विभिन्न श्रेणियों का वर्णन कीजिए। मांग की लोच क्या बताता है? वस्तु की कीमत में परिवर्तन के स्वरूप अगर उसकी मांग की मात्रा में जो परिवर्तन होता है उसके बीच के संबंध को बताता है। यानी कि वस्तु की कीमत में कितना परिवर्तन हुआ उसकी तुलना में उसकी मांग में कितना परिवर्तन हुआ। और इस प्रकार से मांग की लोच की प्रमुखता पांच श्रेणियां होती है। सापेक्षता लोचदार मांग, ये एक ऐसी मांग होती है जहां पर जो लोच होती है एक से ज़्यादा होती है, मतलब एक ऐसी स्थिति जब कीमत में होने वाले परिवर्तन के फलस्वरूप वस्तु की मांग में उससे अधिक परिवर्तन होता है। अगर कीमत दस प्रतिशत में वृद्धि हो तो उसकी मांग में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो, उनकी उससे ज़्यादा। देखिए ग्राफ भी आपके साथ है विद ग्राफ, आप इसको ग्राफ को जरूर बनाइएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट, सापेक्षता बेलोचदार मांग। सापेक्षता बेलोचदार का मतलब होता है वस्तु की कीमत में जितना परिवर्तन होता है उसकी तुलना में उसकी मांग में कम परिवर्तन होता है। मान लीजिए कीमत में दस प्रतिशत का परिवर्तन होता है तो उसकी ए, मांग में केवल और केवल आठ प्रतिशत का या पाँच प्रतिशत का परिवर्तन होता है। ऐसे में उसका ग्राफ देखिए किस तरह से बन रहा है, सीधा ऊपर। ये पी मतलब कीमत और क्यू पर क्वांटिटी का मतलब होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, इकाई लोचदार, एक ऐसी स्थिति जहां पर वस्तु की कीमत में जितना परिवर्तन होता है उसकी तुलना में मांग में भी उतना ही परिवर्तन होता है, यानी कि यहाँ पर कीमत और मांग में समान परिवर्तन होता है, इक्वल होता है। इसलिए इसका जो ग्राफ होता है स्ट्रेट लाइन में बनता है और दोनों कीमत और मात्रा के बीच में समान गैप को शो करता है। नेक्स्ट पॉइंट फोर, पूर्णतः लोचदार मांग। पूर्णतः लोचदार का मतलब होता है जब वस्तु की कीमत में बहुत ही कम या फिर जरा सा परिवर्तन होने पर भी उसकी मांग में बहुत अधिक परिवर्तन होता है, ऐसी स्थिति को हम जो है पूर्णतः लोचदार की मांग कहते हैं, ठीक है ना। इस स्थिति में जो मांग वक्र होता है वो एक्स एक्सिस में के समानांतर होता है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है, क्योंकि कीमत परिवर्तित नहीं हो रहा है लेकिन मांग की मात्रा में परिवर्तन हो रहा है। लास्ट पॉइंट है पूर्णतः बेलोचदार मांग। पूर्णतः बेलोचदार का मतलब वस्तु की कीमत में परिवर्तन होता है लेकिन वस्तु की मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता। ऐसी स्थिति को हम बेलोचदार मांग की स्थिति में, ऐसे जो मांग वक्र सीधा खड़ा यानी कि बॉय एक्सिस के समानांतर बनता है, right. Next question, then question number nine की बात करते हैं। मांग वक्र में शिफ्ट तथा मांग वक्र की दिशा में गति को रेखाचित्र की सहायता से स्पष्ट कीजिए। तो मांग वक्र का शिफ्ट क्या होता है? जब वस्तु की कीमत के अलावा दूसरे कारणों से मांग में परिवर्तन होता है तो उसको बोलते हैं मांग वक्र में शिफ्ट, क्योंकि अगर मांग वक्र अपनी जगह छोड़ के आगे या पीछे की ओर शिफ्ट हो जाता है, जबकि मांग की दिशा में परिवर्तन का मतलब होता है जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने के कारण उसकी मांग में जब परिवर्तन होता है। तो इन दोनों के बारे में बताना है। तो सबसे पहला चीज़ है कि मांग वक्र का शिफ्ट है। मांग वक्र में शिफ्ट दो कार के प्रकार होते हैं। सबसे पहला है मांग में परिवर्तन, ठीक है।
अब मांग में परिवर्तन में पहला पॉइंट है मांग में वृद्धि और दूसरा है मांग में कमी। मांग में वृद्धि, जब वस्तु की कीमत की बस किसी वस्तु की मांगी गई मात्रा उसकी कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों के कारण परिवर्तन होता है तो उससे मांग बढ़ जाती है और मांग में वृद्धि कहते हैं। ऐसे में जो वस्तु की कीमत, देखिए यहाँ पर ये वस्तु की कीमत है और ये है मांग की मात्रा, पहले इतनी थी और बढ़ के इतनी हो गई। ऐसे में मांग वक्र जो है वो ऊपर की ओर खिसक रहा है, तो ये होता है D D curve, D D curve आगे बढ़ के आगे बढ़ रहा है डी वन डी वन, तो इस स्थिति को हम मांग में वृद्धि कहते हैं, ठीक है। जबकि दूसरे साइड में मांग में कमी, वही सेम कि कीमत में परिवर्तन नहीं होता है लेकिन मांगी गई मात्रा में उसकी कीमत के अतिरिक्त अन्य तत्वों के कारण जो परिवर्तन होता है उससे मांग में कमी हो जाती है। जब ऐसे मांग में कमी होती है तो कीमत तो अपनी जगह पर है, तो मांग वक्र जो ऊपर रहता है वो कहाँ की ओर हो जाता है, नीचे की ओर हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है नीचे की ओर, ठीक है ना। और यही जो शिफ्ट होना इसको बोलते हैं मांग में कमी का होना। दूसरा है मांग की दिशा में परिवर्तन होना। मांग की दिशा का मतलब होता है मांग वक्र में परिवर्तन होता है, मांग वक्र ऊपर की ओर नीचे की ओर खिसक जाता है लेकिन रहता अपनी जगह पर है। ये तब होता है जब वस्तु अन्य बातें समान रहने पर केवल कीमत में कमी होने पर वस्तु की अधिक मात्रा खरीदी जाती है, तो मांग वक्र का संचलन नीचे की ओर होती है, इसे मांग का विस्तार कहते हैं। यानी कि जब वस्तु की कीमत यहाँ पर थी तो मांगी जा रही इतनी मात्रा, ठीक है ना। अब वस्तु की कीमत कम हो गई तो मांगी जा रही है ज़्यादा मात्रा, ये वाला पॉइंट। तो इसे मांग वक्र जो पहले यहाँ बन रहा था अब नीचे की ओर बन रहा है, इसको बोलते हैं मांग का विस्तार। जबकि दूसरी जगह पर मांग का संकुचन, वस्तु अन्य बातें समान रहने पर जब केवल कीमत में कमी होने पर वस्तु की कम मात्रा खरीदी जाती है तो मांग वक्र का संचलन ऊपर की ओर होता है। जिसकी वस्तु की कीमत पहले यहाँ थी और मांगी जा रही इतनी क्वांटिटी, अब वस्तु की कीमत जो है क्या हो रही है, बढ़ रही है ऊपर की ओर, ऐसे मांग की मात्रा में भी कमी आ रही है, ठीक है ना। और इसी कमी के कारण मांग वक्र जो नीचे था वो ऊपर की ओर संचलित हो जाता है, इसी को बोलते हैं मांग का संकुचन होना, कि मांग, मांग की मात्रा में कमी आ जाना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ये वाला चैप्टर नंबर क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, अनादिमान वक्र की सहायता से उपभोक्ता के इष्टतम चयन को स्पष्ट कीजिए, या फिर इसको भी अनधिमान वक्र की सहायता से उपभोक्ता के संतुलन को स्पष्ट कीजिए। उपभोक्ता के संतुलन की बात पूछा गया है यहाँ पर, तो सबसे पहले उपभोक्ता के संतुलन, संतुलन का अर्थ बताइए यहाँ पर कि उपभोक्ता के संतुलन से अभिप्राय उस स्थिति से है जिस पर उपभोक्ता को सबसे अधिक संतुष्टि प्राप्त होती है और दी गई कीमतों और दी गई आय में से वो कोई बदलाव नहीं करना चाहता है, ठीक है ना। अधिकतम संतुष्टि के बिंदु को अनधिमान मानचित्र और बजट रेखा दोनों के अध्ययन से प्राप्त किया जा सकता है। और उदासीनता वक्र के द्वारा उपभोक्ता के संतुलन को दर्शाने की दो प्रमुख शर्तें हैं। नंबर वन, कीमत रेखा उदासीनता वक्र को स्पष्ट करते हुआ होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए, ये कीमत रेखा जो सीधा है आर एस, ये कीमत रेखा है, और ये जो कर्व हुआ है कि जो आई सी है इसको बोलते हैं उदासीनता। जहाँ पर दोनों मिल रहे हैं यानी कि बिंदु ई पर इसको हम संतुलन का स्तर मानते हैं, क्योंकि जो वो पैसा खर्च करने वाला है यानी कि एम आर एक्स और वस्तु एक्स और वस्तु वाई की कीमत दोनों आपस में बराबर हो जाती है। जबकि इसका सेकंड शर्त है एम आर एस लगातार गिरती हुई होनी चाहिए, कम होती हुई होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा एम आर एस जो है नुकसान करता है। तो उपभोक्ता के संतुलन की दूसरी शर्त है कि एम आर एस संतुलन बिंदु पर गिरती हुई होनी चाहिए। इसका अर्थ ये है कि संतुलन बिंदु पर अनुधिमान वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नत दर होना चाहिए, यानी कि ये होता है मूल बिंदु की से आगे की ओर बढ़ता हुआ। सबसे पहले तो ये देखिए बिंदु के बिंदु को संतुलन करने के, क्योंकि यहाँ पर एम आर एस बढ़ रहा है, लेकिन बिंदु ई पर जो है स्थिर है और अधिक इसमें परिवर्तन नहीं हो सकता। ऐसी स्थिति को हम उपभोक्ता संतुलन की स्थिति के नाम से जानते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत बाजार संतुलन का निर्धारण कैसे होता है या पूर्ण प्रतियोगिता में संतुलन कीमत का निर्धारण कैसे होता है, समझाइए। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट था प्रोफेसर मार्शल था। प्रोफेसर मार्शल के अनुसार पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में किसी वस्तु के मूल्य का निर्धारण वस्तु की मांग और वस्तु की कीमत के द्वारा होता है। मतलब जिस बिंदु पर वस्तु की मांग और कीमत आपस में बराबर हो जाती है उसी बिंदु पर वह वस्तु की कीमत का निर्धारण हो जाता है। ठीक है, समझ में आ गया। ये पूरा पॉइंट इसके बारे में आपको लिखना होगा। थोड़ा सा आगे बढ़े, अर्थात जिस बिंदु पर वस्तु की मांग और पूर्ति आपस में बराबर हो जाती है उसी बिंदु पर वस्तु के संतुलन मूल्य निर्धारित होता है, यानी कि संतुलन मूल्य बराबर होता है वस्तु की मांग बराबर वस्तु की पूर्ति। एक ग्राफ के थ्रू आपको समझाया जाए, जैसे यहाँ पर ये टेबल दे रखा है, वस्तु की कीमत बढ़ रही है तो मांग की मात्रा कम हो रही है जबकि पूर्ति की मात्रा बढ़ रही है, यानी कि वस्तु की कीमत में और मांग में विपरीत संबंध होता है और पूर्ति में धनात्मक संबंध। ऐसे में जो एस एस है ये पूर्ति वक्र है, जबकि ये डी डी है मांग वक्र है। जिस बिंदु पर यानी कि जब कीमत जो है रुपये छः है तो मांग और पूर्ति दोनों आपस में बराबर है, इसी को बोलते हैं संतुलन कीमत, क्योंकि जितना हमने मांगा है उतना मिल जा रहा है। तो इसी कीमत उनकी कीमत सिक्स को हम संतुलन कीमत स्तर के नाम से जानते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एकाधिकार बाजार की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जो बाजार है इसकी विशेषताओं को जरूर पढ़िएगा, किसी न किसी बाजार में हो सकता है तीनों के बारे में आ जाए। तो एकाधिकार बाजार की वह स्थिति होती है जिसके अंतर्गत वस्तु का केवल एक ही विक्रेता होता है, ठीक है, और उसका कोई निकट प्रतिस्थापक मौजूद नहीं होता है। तो अगर एकाधिकार की विशेषताओं की बात करें, इस बाजार में केवल एक ही विक्रेता होता है। फर्म और उद्योग एक दूसरे का पर्यायवाची होता है, क्योंकि फर्म ही उद्योग है, उद्योग से ही फर्म है। इस बाजार में वस्तु का कोई निकटतम प्रतिस्थापन नहीं होता जो उसको टक्कर दे सके। इस बाजार में नए फर्मों का प्रवेश प्रवेश जो होता है वो पूर्णतः प्रतिबंधित होता है, कोई भी नया फर्म नहीं लगा सकता। इस बाजार में औसत सीमांत आय वक्र ऊपर से नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। कीमत का निर्धारण एकाधिकार स्वयं करता है और इस बाजार में वस्तु कीमत विभेद की स्थिति पाई जाती है, ठीक है ना, क्योंकि एक ही विक्रेता होता है, वो चाहता है अलग-अलग उपभोक्ता को अलग-अलग कीमत पर बेचा जाए ताकि अधिकतम लाभ वो कमा सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, घटती सीमांत उपयोगिता के नियम को बताइए। घटती सीमांत उपयोगिता का नियम के अनुसार जैसे जैसे किसी वस्तु की समान इकाइयों का उपभोग बढ़ता चला जाता है, वैसे वैसे उससे मिलने वाली सीमांत उपयोगिता भी कम होती चली जाती है। ये भी प्रोफेसर मार्शल का जो है व्याख्यान है कि इस नियम को सबसे पहले प्रतिपादन ऑस्ट्रिया के अर्थशास्त्री प्रोफेसर एक्स एस गोसेन ने किया था, इसलिए इसको गोसेन का प्रथम नियम का भी नाम दिया गया। प्रोफेसर मार्शल ने इसको एक्सप्लेन किया है कि अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु के पास किसी वस्तु की मात्रा में वृद्धि से जो अतिरिक्त लाभ प्राप्त होता है वह उस वस्तु की प्रत्येक इकाई की वृद्धि के साथ घटता चला जाता है। मतलब आप लगातार किसी चीज़ को यूज़ कर रहे हैं, लगातार उसमें कोई परिवर्तन नहीं कर रहा है, तो उससे मिलने वाली जो संतुष्टि है या फिर उससे मिलने वाला जो उपयोगिता है वो धीरे-धीरे कम होती चली जाती है। तो सीमांत उप-, घटती सीमांत उपयोगिता के नियम लागू होने की कुछ शर्तें हैं। नंबर एक, उपभोग की जाने वाली वस्तु की सभी इकाइयाँ गुण और परिणाम में समान होनी चाहिए। नंबर टू, उपभोग का क्रम निरंतर होना चाहिए, ये नहीं कि उसमें बीच में किसी तरह का गैप आ जाता है, इससे संतुष्टि के स्तर भी बदल जाता है। वस्तु की इकाई का आकार पर्याप्त होना चाहिए, नहीं बहुत ज़्यादा बड़ा बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए जैसा कि हर कोई पर करता है। वस्तु की इकाई का आकार पर्याप्त होनी चाहिए, उपभोक्ता के व्यवहार में परिवर्तन नहीं होना चाहिए, उपभोक्ता की आय, रुचि, आदत, फैशन में भी कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। इस ग्राफिकल रूप में इसको हमने रिप्रेजेंट कर दिया। आप भी ग्राफ बना सकते हो, ग्राफ बनाना जरूरी है, इससे मार्क्स मिलने के चांसेस धीरे धीरे बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मितव्ययिता के विरोधाभास की व्याख्या कीजिए। मितव्ययिता का मतलब क्या होता है? कम खर्च करना। तो विरोधाभास का मतलब होता है स्वायत्त बचत में वृद्धि से कुल मांग में कमी होती है, इस प्रकार सकल उत्पादन में कमी आती है जिससे कुल बचत कम हो जाती है। विरोधाभास क्यों है? क्योंकि संकीर्ण रूप से बोल रहा है कि कुल बचत गिर सकती है क्योंकि व्यक्तियों की अपनी बचत बढ़ाने के प्रयास के कारण मोटे तौर पर बचत में वृद्धि अर्थव्यवस्था के लिए हानिकारक हो सकती है। मितव्ययिता का विरोधाभास रचना की भ्रांति का गठन करता है। यह विचार है कि भागों के बारे में जो सत्य है वो संपूर्ण के लिए सत्य हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर, कंप्लीट आंसर आपके सामने, इसको समझिए, इसको पढ़िए और इसको आंसर आ गया तो जरूर लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सीमांत उपयोगिता विश्लेषण का प्रयोग करते हुए उपभोक्ता संतुलन की शर्तें बताएं। इससे पहले मैंने उदासीनता वक्र विश्लेषण को बताया, अब यह सीमांत उपयोगिता विश्लेषण। तो कोई भी हो, हमें अब समझना है कि उपभोक्ता संतुलित कब होता है और क्यों होता है। उपभोक्ता संतुलन का तात्पर्य है कि उपभोक्ता अपनी आय किस प्रकार व्यय करके अपने लिए अधिकतम संतुष्टि प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार एक उपभोक्ता संतुलन की स्थिति में उस समय होता है जब वो अपनी सीमित आय को विभिन्न वस्तुओं पर इस प्रकार से व्यय करे कि उससे मिलने वाली सीमांत उपयोगिता सबसे ज़्यादा हो। अन्य शब्दों में हम कह सकते हैं एक उपभोक्ता संतुलन की स्थिति में तब माना जाता है जब उसकी आय के प्रयोग से अधिक संतुष्टि प्राप्त होती है। दैट मीन्स जब एक्स वस्तु की सीमांत उपयोगिता वाई वस्तु की मौद्रिक उपयोग के ज़्यादा या बराबर तक ना आ जाए तब तक उपभोक्ता संतुलित नहीं होता है। इस प्रकार उपभोक्ता के संतुलन को की मात्रा उतनी ही खरीदनी चाहिए जिससे मुद्रा के रूप में वस्तु की सीमांत उपयोगिता वस्तु की कीमत के बराबर हो जाए और उपभोक्ता संतुलन का बिंदु हो जाए। अब इसको ग्राफिकल रूप में समझिए। ये है वस्तु की इकाई है, पहला फर्स्ट क्वांटिटी, ये वस्तु के उपभोग की सीमांत उपयोगिता की वस्तु को उपभोग कर उससे मिलने वाली सीमांत उपयोगिता कितनी है। ये वस्तु एक्स है जिसकी रोजाना की ये जो है कीमत स्तर है और ये है अधिकता। तो एक ऐसा बिंदु जहाँ पर सीमांत उपयोगिता और वस्तु की कीमत आपस में बराबर हो जाए उसी बिंदु को हम संतुलन स्तर का मानते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पैमाने के प्रतिफल का क्या अर्थ है? पैमाने के प्रतिफल स्थिर तथा घटते प्रतिफल को समझाइए। सबसे पहले तो पैमाना का प्रतिफल क्या होता है वो लीजिए। कीमत के प्रतिफल उत्पादन, कीमत के प्रतिफल उत्पादन फलन की दीर्घकालीन प्रवृत्ति को सूचित करता है। दीर्घकाल में कोई भी उत्पत्ति या साधन स्थिर नहीं रहता। सभी उत्पत्ति के साधन परिवर्तनशील हो जाते हैं तथा उन्हें आवश्यकता अनुसार परिवर्तित भी किया जा सकता है। बाकी उत्पत्ति के साथ परिवर्तनशील होने के कारण उत्पादन का पैमाना परिवर्तित किया जा सकता है। ठीक है, अब ऐसे में पैमाने के प्रतिफल की प्रमुखता तीन अवस्थाएँ होती हैं, पैमाने के बढ़ते प्रतिफल का, स्थिर प्रतिफल का और घटते प्रतिफल का। फर्स्ट, पैमाने के बढ़ती, इसका मतलब ये हुआ कि उत्पत्ति के साधनों में जिस अनुपात में वृद्धि किया जाता है उससे अधिक अनुपात में उत्पादन में वृद्धि होती है। ऐसे में जो ग्राफ में हम जब देखते हैं कि साधन ए और साधन बी के तुलना में साधन ए में ज़्यादा गैप होता है। क्यों? क्योंकि हम ये मानते हैं कि जितना साधन प्रयोग किया गया उससे मिलने वाली उत्पादकता बढ़ रही है। सेकेंड, पैमाने का स्थिर प्रतिफल, मतलब उत्पादन के जितने साधन हैं उतना प्रयोग करके ही जो है उत्पादन में भी उसी समान अनुपात में परिवर्तन होता है। इस स्थिति को जो है पैमाने के स्थिर प्रतिफल का नियम कहा जाता है। और लास्ट है पैमाने के घटते प्रतिफल का नियम। ठीक है ना, पैमाने के घटते प्रतिफल का नियम। इस नियम के अनुसार वस्तु के उत्पादन के लिए जो सीमांत सॉरी वस्तु के उत्पादन के लिए जो भी साधनों में वृद्धि की जाती है उसकी तुलना में जो है उत्पादन में कम वृद्धि होती है। ठीक है, कम वृद्धि होती है। इसे पैमाने के ह्रासमान प्रतिफल का नियम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बाजार से क्या आशा है? प्रतियोगिता के आधार पर बाजार के वर्गीकरण कीजिए। बाजार वह क्षेत्र होता है जहाँ पर किसी वस्तु के क्रेता और विक्रेता आपस में संपर्क में आकर वस्तु का क्रय विक्रय करते हैं। ठीक है ना, बाकी आपके सामने कंप्लीट लिखा हुआ है। अगर प्रतियोगिता के आधार पर बाजार को देखें तो ये तीन प्रकार का होता है। एक है पूर्ण प्रतियोगिता बाजार, अपूर्ण प्रतियोगिता बाजार और लेखाधिकार। ठीक है, आप इन बाजार के बारे में जानते ही अच्छे से, उसको अंदर डिस्क्राइब करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन समझिए। नेक्स्ट, लाभ अधिकतमीकरण को परिभाषित कीजिए, इसके होने के आवश्यक करते बताइए। लाभ अधिकतमीकरण मतलब जब उत्पादक को अधिकतम लाभ की प्राप्ति होती है। देखिए, एक ऐसा स्तर जहां पर एक उपभोक्ता के, एक उत्पादक के लाभ सबसे ज़्यादा होते हैं और उसकी जो लागत है वो कम से कम होती है, तो इन दोनों के यानी कि कुल आगम और कुल लागत, इन दोनों के बीच का जो अंतर सबसे ज़्यादा होता है उस स्थिति को हम लाभ अधिकतमकरण कहते हैं। अगर पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की स्थिति देखें, एक ऐसा पॉइंट बिंदु जहां पर जो सीमांत कर्व होता है सीमांत आगम को नीचे से काटता है, लाइक here, तो इस बिंदु को हम जो है क्या बोलते हैं, अधिकतम लाभ का बिंदु, यानी कि मतलब उपभोक्ता उत्पादक संतुलन का बिंदु, ठीक है। इसके दो प्रमुख शर्त है, एक जो सीमांत आगम और सीमांत लागत आपस, दूसरा एम आर एम सी वक्र जो है एम आर वक्र को नीचे से काटता हुआ होना चाहिए। जैसे ये है एम सी और ये है एम आर, ये नीचे से काटता हुआ होता है, तो ये वाला बिंदु है वो जो है संतुलन होगा, उत्पादक संतुलन का स्तर, ठीक है। नेक्स्ट नाइन, केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था तथा बाजार अर्थव्यवस्था के भेद को स्पष्ट कीजिए। बाजार अर्थव्यवस्था और केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था। बाजार अर्थव्यवस्था को हम पूंजीगत अर्थव्यवस्था भी कहते हैं और केंद्रीय को हम समाजवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। बाजार अर्थव्यवस्था क्या है? एक ऐसी अर्थव्यवस्था जो स्वतंत्र अर्थव्यवस्था है और केंद्रीय समस्याओं का समाधान कीमत द्वारा होता है, जबकि केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था सरकारी नियंत्रण वाली अर्थव्यवस्था है। इसमें एक सरकारी संस्था का अधिकार होता है। संपत्ति पर निजी व्यक्ति का निजी स्वामित्व का अधिकार होता है, संपत्ति की कोई सीमा नहीं होती है, जबकि योजनाबद्ध तरीके में संपत्ति के स्वामित्व पर उच्चतम सीमा लगा, लागू की जा सकती है तथा निजी स्वामित्व सरकार की देखभाल में होता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट, उत्पादन की प्रक्रिया में सरकार की प्रत्यक्ष सहभागिता नहीं होती है। तो उत्पादन प्रक्रिया में सरकार की प्रत्यक्ष सहभागी होती है किसमें? क्यों? क्योंकि केंद्रीय योजना का मतलब सरकार के अंडर की योजना, जो सरकार के द्वारा समस्त कार्य को शुरू किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, अर्थव्यवस्था का विकास बाजार शक्तियों पर निर्भर करता है, जबकि केंद्रीकृत में अर्थव्यवस्था का विकास योजनाबद्ध कार्यक्रमों के अनुरूप होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, एक वस्तु बाजार की बाजार मांग को प्रभावित करने वाले प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं? वस्तु बाजार में बाजार मांग को प्रभावित करने वाले प्रमुख तत्व है वस्तु की कीमत, संबंधित वस्तु की कीमतें, उपभोक्ता की आय, उत्पादकता की आय, ऋतु में परिवर्तन और जनसंख्या में परिवर्तन। इन सब के कारण जो है एक बाजार में वस्तु की मांग प्रभावित होती है, ठीक है ना, और इसी कारण जो है वस्तु की कीमत अप डाउन होती रहती है। समझ में आ गया? मेरे ख्याल से ये सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ तो रिपीट भी हो चुके होंगे और कुछ आने के चांसेस है। बने रहिए लगातार। आज व्यष्टि अर्थशास्त्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट दे रहे हैं, तो नेक्स्ट डे जो है आपको समष्टि अर्थशास्त्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे। Thank you everyone. इसी तरह तैयार करते रहिए अपने बोर्ड एग्जाम की, और कोई भी doubt हो बेझिझक जब चाहे आप मुझसे व्हाट्सअप करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you everyone, bye.